हिंदू मान्यताओं के अनुसार महर्षि वेदव्यास, राजा बलि, भगवान परशुराम, राजा विभीषण, कृपाचार्य, अश्वत्थामा और ऋषि मार्कंडेय सहित भगवान हनुमान को अमर बताया गया है, जो Kalyug तक अमर रहेंगे। ऐसा माना जाता है कि हनुमान जी आज भी दक्षिण भारत के गंधमादन पहाड़ पर निवास करते हैं और जहाँ भी राम कथा कही जाती है वो वहाँ पहुँच जाते हैं। इसके अलावा श्रीलंका में एक ऐसा वनवासी समुदाय भी है जो हर इकतालीस साल में हनुमान जी से मिलने का दावा करता है। आइए जानते हैं इस रहस्य के बारे में। एक रिपोर्ट के अनुसार श्रीलंका में एक स्थान है जहां हर इकतालीस साल में हनुमान जी यहां के एक विशेष वनवासी समुदाय से मिलने आते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस समुदाय का इतिहास रामायण काल से जुड़ा है। श्रीलंका के जंगलों में मातंग नामक एक ऐसा वनवासी समुदाय रहता है जो बाहरी समाज से कटा हुआ है। उनका रहन सहन और पहनावा भी बाहरी लोगों से बिल्कुल अलग है। सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी भाषा भी श्रीलंका की भाषाओं से अलग है। वहीं एक रिपोर्ट के मुताबिक इस समुदाय के लोगों की संख्या केवल पचास से साठ के बीच है और ये श्रीलंका के पिद्रू पर्वत के जंगलों में रहते हैं। दावे के मुताबिक मातंग वही समुदाय है जिनसे मिलने हनुमान जी प्रत्येक इकतालीस साल बाद आते हैं। इस बार सत्ताईस मई 2014 को हनुमान जी ने मातंग समुदाय के साथ आखिरी दिन बिताया था। इसके बाद अब हनुमान जी साल 2055 में इस समुदाय के लोगों से मिलने आएंगे। इन वनवासी लोगों का एक समुदाय है। खास बात यह है कि हनुमान जी का जन्म भी मातंग ऋषि के आश्रम में ही हुआ था। पुराणों के मुताबिक कर्नाटक में पंपा सरोवर के पास मातंग ऋषि का आश्रम है। ऐसा भी दावा है कि इस समुदाय का कहीं न कहीं यहाँ से संबंध हो सकता है। सेतु संगठन नामक संस्था ने इस मातंग समुदाय के लोगों को और करीब से जानने के लिए वनवासी जीवन शैली अपनाई और इनसे संपर्क साधना शुरू किया। संपर्क साधने के बाद उस समूह से उन्हें जो जानकारी मिली उसे जानकर वो हैरान रह गए। दरअसल हनुमान जी के साथ मातंगों के विचित्र संबंध है। मातंग संतों से पता चला कि उनका यह सिलसिला रामायण काल से ही चला आ रहा है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री राम के पृथ्वी छोड़ने के बाद हनुमान जी अयोध्या से दक्षिण भारत के जंगलों में चले गए थे। फिर वहां से वो श्रीलंका चले गए, जहां इस समुदाय के लोगों ने उनकी खूब सेवा की। ये वही मातंग समुदाय के लोग हैं। हनुमान जी ने इसके बाद उन्हें ब्रह्मा ज्ञान का बोध कराया। साथ ही उन्होंने आशीर्वाद दिया कि वो हर इकतालीस साल में इस समुदाय की आने वाली पीढ़ियों को ब्रह्मा ज्ञान देने आते रहेंगे। एक रिपोर्ट में बताया गया कि मातंग समुदाय के लोग विभीषण के आखिरी वंशज हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक मातंग समुदाय के लोग बस एक ही समुदाय के लोगों के साथ मित्रता रखते हैं, जिसे वैदव समुदाय कहा जाता है। वैदव समुदाय के लोग रावण के भाई विभीषण के वंशज माने जाते हैं। एक कथा के अनुसार पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व श्रीलंका की महारानी कुवेरी, जो विभीषण की वंशज थी, उन्हें धोखा देकर एक राजकुमार ने श्रीलंका की सत्ता हथिया ली थी। बाद में कुवेरी की मृत्यु हो गई और उसके बच्चे जंगलों में रहने लगे थे, जिनसे वैदव समुदाय बना। इस लिहाज से मातंग किसके वंशज है ये अभी क्लियर नहीं है। सेतु संगठन का दावा है कि जब हनुमान जी इकतालीस साल बाद मातंग समुदाय के पास रहने आते हैं तो इस दौरान हनुमान जी द्वारा बोले गए प्रत्येक शब्द को आदिवासियों के मुखिया बाबा मातंग अपनी हनु पुस्तिका में लिखते हैं। सेतु ने दावा किया है कि इस पुस्तिका में लिखी गई बातों को समझने के लिए सेतु अपने साधना केंद्र पितृ पर्वत की तलहटी में स्थित एक छोटे से गांव नुवारा में आधुनिक भाषाओं में अनुवाद करने में जुटी है, ताकि हनुमान जी के चिरंजीवी होने का रहस्य को जाना जा सके। लेकिन इन आदिवासियों की भाषा को समझने में उन्हें काफी मुश्किल हो रही है। इस कबीले के पास अनुमंडल नाम का एक खास स्थान भी है, जहां हनुमान जी के आने पर उनकी चरण पूजा की जाती है। श्रीलंका के बीचों बीच स्थित एलिया शहर में पर्वत नुवारा है। इसी पर्वत पर मातंग समुदाय के लोग रहते हैं। इस पर्वतों की श्रृंखला के आसपास घने जंगल है। हालांकि यहाँ पर आदिवासियों के कई समूह भी रहते हैं। ग्रंथों के मुताबिक श्रीलंका के मध्य में रावण का महल हुआ करता था। वैसे आपका क्या कहना है इसके बारे में कमेंट में जरूर बताइएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।